नमस्कार नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे संधारित्र। एक नया चैप्टर स्टार्ट हो गया, धमाकेदार चैप्टर है। युगों युगों में ऐसा चैनल, सॉरी, ऐसा चैप्टर प्राप्त होता है आप लोगों को। तो आज के इस चैप्टर में हम सीखेंगे कि आखिर संधारित्र क्या है। बोलो बात क्लियर। तो संधारित्र एक युक्ति है, एक डिवाइस है, एक संयंत्र है जो कि आवेश को करता है ग्रहण। आइए देखते हैं। क्लास स्टार्ट, चैप्टर नंबर चार, जिसका नाम है संधारित्र। क्या नाम है? संधारित्र। आज हम इस संधारित्र पर डिस्कस करेंगे कि आखिर ये संधारित्र क्या होता है। तो संधारित्र बच्चों, बेसिक अगर बात करते हैं तो संधारित्र एक यंत्र है, एक डिवाइस है, एक डिवाइस है, एक ऐसी डिवाइस जो कि अपने अंदर आवेश को स्टोर कर सकती है। किसे? आवेश को ग्रहण करने वाली। बोलो बात क्लियर। एक ऐसी युक्ति, एक ऐसा यंत्र जो कि अपने अंदर आवेश को ग्रहण करता है, जिससे कि आप बाद में एक साथ आवेश को रिलीज कर सकें। बोलो बात क्लियर। जिससे आप विभिन्न कार्यों में आवेश को दे सकें। तो अगर हम बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन की इसकी बात करते हैं तो इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी कि संधारित्र एक ऐसी युक्ति है, एक ऐसी युक्ति है, ये डेफिनेशन लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक ऐसी युक्ति है जो कि आवेश को ग्रहण कर सकती है। बोलो, जिससे आप क्या कर सकते हैं, विभिन्न कार्यों में इसका प्रयोग कर सकते हैं। बोलो बात क्लियर। तो संधारित्र की डेफिनेशन बिल्कुल सिंपल है, आप चाहे इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद आगे चलते हैं। तो चैप्टर फोर में पहली डेफिनेशन आपने पढ़ ली है कि संधारित्र किसे कहते हैं। अब आप दूसरी डेफिनेशन पढ़ने के लिए हो जाइए तैयार। दूसरी डेफिनेशन आपकी है कि चालक, दूसरी डेफिनेशन चालक तथा परावैद्युत पदार्थ किसे कहते हैं? अगला प्रश्न आपका है, चालक तथा परावैद्युत पदार्थ किसे कहते हैं? तो बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन हम आपको लिखाएंगे जिससे आप आसानी से याद कर सकें। तो दोनों की अगर हम बात करते हैं तो चालक एक ऐसा पदार्थ होता है जिसमें विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित हो जाती है, ऐसे पदार्थों को हम चालक कहते हैं। और परावैद्युत पदार्थ को हम अचालक भी कहते हैं, यानी एक ऐसा पदार्थ जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। बोलो बात क्लियर? तो यहाँ सबसे पहले अगर हम बात करते हैं चालक की, तो चालक के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं जिससे आप आसानी से सीख जाएं। सबसे पहले हम अगर डेफिनेशन की बात करें तो आप कह सकते हैं कि वह पदार्थ, वह पदार्थ जिसमें धारा सुगमता से, सुगमता या आसानी से प्रवाहित हो जाती है, चालक कहलाता है। अथवा दूसरी शब्दों में अगर एक और डेफिनेशन की बात करते हैं तो आप कह सकते हैं कि वह पदार्थ जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? चालक कहते हैं। तो दो डेफिनेशन है कि चालक में किसे कहते हैं, तो आप अपने बोर्ड एग्जाम में जो सी आपको डेफिनेशन अच्छी लगती है उसे याद करके लिख सकते हैं। बोलो बात क्लियर? तो मुक्त इलेक्ट्रॉन की अगर हम बात करते हैं तो आपको पता है कि जो भी चालक होते हैं तो अगर आप उसे आवेशित, जब भी आप आवेश देंगे तो चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इसकी बाहरी सतह पर आ जाते हैं। जो इलेक्ट्रॉन बाहरी सतह पर आ जाते हैं इन इलेक्ट्रॉन को हम कहते हैं मुक्त इलेक्ट्रॉन। इन्हें हम मुक्त आवेश भी कहते हैं। इन्हें हम क्या कहते हैं? मुक्त आवेश भी कहते हैं। लेकिन जो प्रोटॉन नाभिक के अंदर उपस्थित रहता है आवेश, उसे हम बद्ध आवेश भी कहते हैं। प्रश्न आता है मुक्त आवेश और बद्ध आवेश से आप क्या समझते हैं? तो इलेक्ट्रॉनों को हम कहते हैं मुक्त आवेश और प्रोटॉनों को कहते हैं बद्ध आवेश। बोलो बात क्लियर? तो दोनों डेफिनेशन बहुत ही सरल हैं, तो आपको दोनों डेफिनेशन जो अच्छी लगे उसे आप याद कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं परावैद्युत पदार्थ की।
लेकिन एक एग्जाम्पल समझिए, चालक की अगर एग्जाम्पल की हम बात करते हैं तो एग्जाम्पल सभी धातु हैं। सभी धातुओं मतलब जैसे आप बात करें लोहा, जैसे आप बात करें चांदी, इन दो के अलावा अगर आपको कोई भी धातु पता है या इन दो के अलावा कोई भी चालक आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे आके बता दो, ठीक है। चलिए आगे चलें। अब हम बात करेंगे परावैद्युत पदार्थ की। परावैद्युत पदार्थ के बाद हम बात करेंगे धारिता की, कि आखिर ये धारिता क्या होती है। तो धारिता के बारे में आगे आप जानेंगे और सीखेंगे कि आखिर धारिता क्या है। बोलो बात क्लियर? चलिए तो अब हम डेफिनेशन डालते हैं परावैद्युत की। किसकी बात करेंगे? परावैद्युत, परावैद्युत पदार्थ की। तो परावैद्युत पदार्थ, इन्हें हम अचालक पदार्थ भी कहते हैं, अचालक पदार्थ भी कहते हैं, या फिर इसे इंसुलेटिंग मटेरियल भी कहा जाता है, इंसुलेटिंग मटेरियल। बोलो बात क्लियर? तो हम परावैद्युत पदार्थ की अगर हम बात करते हैं, इसे थोड़ा ध्यान से समझेंगे कि आखिर परावैद्युत पदार्थ क्या है। डेफिनेशन पहले वाली जस्ट अपोजिट आप बना सकते हैं। आप कह सकते हैं कि वे पदार्थ जिनमें धारा सुगमता से प्रवाहित नहीं होती है, प्रवाहित नहीं होती है, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें परावैद्युत पदार्थ कहते हैं। अथवा करके एक डेफिनेशन आपकी और बन जाती है जिसमें आप कह सकते हैं जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जाते हैं, नहीं पाए जाते हैं, उन्हें परावैद्युत पदार्थ कहते हैं। ये दो डेफिनेशन आपकी बन गई आसानी से। बोलो बात क्लियर? अब हम लोग धारिता की बात करेंगे। आखिर धारिता किसे कहते हैं? धारिता की बात करने से पहले आप देखेंगे, अच्छी तरीके से सीखेंगे। एक चीज़ और है, अगर हम बात करते हैं कि परावैद्युत पदार्थ, तो आप इसमें कह सकते हैं कि जैसे प्लास्टिक कॉमा लकड़ी, इन दो के अलावा भी अगर आप कोई जानते हैं परावैद्युत पदार्थ तो आप कमेंट सेक्शन में आके मुझे बता सकते हैं कि और कौन-कौन से परावैद्युत पदार्थ होते हैं। अगर आपने ये दोनों पढ़ लिए तो एक पदार्थ और होता है जिसे हम बोलते हैं अर्धचालक। जिसे हम क्या बोलते हैं? अर्धचालक, जिसे हम बोलते हैं अर्धचालक। आखिर ये अर्धचालक क्या है, इसे हम थोड़ा ध्यान से समझेंगे, अच्छी तरीके से देखेंगे कि आखिर ये अर्धचालक किसे कहते हैं। अर्धचालक पदार्थ, बोलो बात क्लियर? अर्धचालक पदार्थ किसे कहते हैं? तो आप लिखेंगे वे पदार्थ, देखिए, जिनमें चालकता धातुओं से कम है लेकिन अचालक से अधिक है, ऐसे पदार्थों को हम कहते हैं अर्धचालक पदार्थ। कैसे? वे पदार्थ जिनमें चालकता जो है, वे पदार्थ जिनमें, डेफिनेशन इसलिए लिख दे रहे हैं ताकि आप आसानी से घर पर डेफिनेशन लिख सकें। वे पदार्थ जिनमें चालकता चालकों से कम, चालकों से कम तथा अचालकों से, अचालकों से अधिक होती है, अर्धचालक कहलाते हैं। जैसे कि जर्मेनियम, जैसे कि जर्मेनियम। और दूसरा अगर हम बात करते हैं तो सिलिकॉन, सिलिकॉन। बोलो बात क्लियर? तो याद रखना कि अर्धचालक क्या है, एक ऐसे पदार्थ हैं जिनकी चालकता चालकों से तो कम होती है वो, लेकिन अचालकों से अधिक होती है। यानी कि ये रखा आपका अर्धचालक, ये है आपका चालक और ये है आपका अचालक। तो याद रखना ये आपका क्या हो गया, अर्धचालक। यानी चालकता इससे तो कम रहेगी लेकिन इससे ज्यादा रहेगी। बोलो बात क्लियर, समझ में आ गया क्या? तो ये तीन चीजें आप सीखी। अब हम बात करेंगे धारिता की, आखिर ये वैद्युत धारिता किसे कहते हैं। अब हम इस चैप्टर की ओर चलते हैं आगे। बोलो बात क्लियर? बहुत ही लाजवाब होने वाला है चैप्टर। डेफिनेशन भी आपको बीच बीच में लिखाते जाएंगे जिससे आप आसानी से तैयार करते जाएं। ठीक है, तो धारिता की बात करते हैं। धारिता आखिर किसे कहते हैं? वीडियो हमारे साथ एंड तक बने रहिए, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी धुआंधार। धारिता की बात करिए तो धारिता क्या है? धारिता, देखिए धारिता को इंग्लिश में बोलते हैं कैपेसिटी। कैपेसिटी का मतलब होता है क्षमता। धारिता की बात करें तो धारिता क्या है? कैपेसिटी। और कैपेसिटी का मतलब क्या है? क्षमता। क्षमता किसकी? किसी के आवेश ग्रहण करने की। यानी कि कोई भी चालक अपने अंदर आवेश को ग्रहण करता है तो उसकी भी एक क्षमता होती है, उस क्षमता को ही हम क्या कहते हैं? धारिता। बोलो बात क्लियर? यानी आवेश को ग्रहण करने की क्षमता को हम क्या कहते हैं? धारिता कहते हैं। बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन आप चाहें लिख भी सकते हैं कि आवेश को ग्रहण करने की क्षमता को हम धारिता कहते हैं। सिंपल। आगे चलते हैं, ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका फटाफट, आ, काम आएगा आपको। चलिए तो हम धारिता की बात करेंगे, थोड़ा विस्तार से समझेंगे कि धारिता क्या है। धारिता, सिंपल सी डेफिनेशन है, आवेश, किसी चालक के आवेश को ग्रहण करने की क्षमता धारिता कहलाती है। देखिए, मान के चलिए, एक बात समझिए कि एक चालक पदार्थ है, क्या है, एक चालक पदार्थ है, और आपने इसमें क्या कर दिए, आपने इसमें आवेश देना शुरू कर दिया। आप याद रखना, जैसे जैसे आप आवेश का मान बढ़ाएंगे वैसे वैसे इस पर विभव का मान भी बढ़ता जाएगा। ये कंडीशन है क्या, आपने सीखा कि अगर आप आवेश का मान बढ़ाएंगे तो विभव का मान भी बढ़ जाएगा। बोलो बात क्लियर? यानी कि आवेश बढ़ाने से विभव बढ़ेगा। यदि आप ये प्रपोर्शन चिन्ह हटाएंगे तो एक कांस्टेंट जुड़ेगा C, और ये क्या बन जाएगा, Q बराबर CV, या इसे आप कह सकते हैं C बराबर Q अपॉन V। दूसरे शब्दों में इसकी डेफिनेशन ये बनती है कि अगर आप किसी भी पदार्थ में आवेश में वृद्धि करते हैं तो उसके विभव में भी वृद्धि होती है, और इसके अनुपात को ही हम धारिता कहते हैं। किसी चालक में, अथवा करके एक डेफिनेशन और लिख लो, जीवन में काम आएगी कि किसी चालक में आवेश बढ़ाने पर चालक में, चालक के विभव में, विभव में वृद्धि के अनुपात को, अनुपात को धारिता कहते हैं। अर्थात, अर्थात C बराबर में Q अपॉन में V, ये आपका बन गया सूत्र। एक डेफिनेशन ये है, एक डेफिनेशन ये है, समझाने का तरीका ये है, डेरी और आपका डायग्राम ये बना हुआ है और आपका सूत्र ये है। तो आपने देखा कैसे एक बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके से आपने पूरी धारिता के बारे में सीख लिया। अब हम बात करेंगे इसके मात्रक की। अब हम बात करेंगे इसके मात्रक की। बोलो बात क्लियर? साफ कर दें, स्क्रीनशॉट ले लो अगर लेना है तो, नहीं लोगे तो साफ तो हो ही जाएगा। बोलो बात क्लियर? चलिए तो मेरे प्यारे साथियों, अगर हम बात करें मात्रक की, अगर हम बात करें धारिता मात्रक। तो धारिता बराबर सूत्र आपने पढ़ा है, धारिता बराबर है आवेश वटे में विभव। तो मात्रक इसका क्या होगा, जरा ध्यान से देखेंगे। आवेश का मात्रक होता है कूलाम, आवेश का मात्रक होता है कूलाम, प्रति विभव का मात्रक होता है वोल्ट। तो मात्रक क्या हो गया, कूलाम प्रति वोल्ट। बोलो बात क्लियर। अगर इसके एसआई मात्रक की बात करते हैं, एसआई मात्रक की बात करते हैं, उसका एसआई मात्रक होता है फैरड। बोलो बात क्लियर। तो थोड़ा ध्यान से समझेंगे कि अगर हम धारिता की मात्रक की बात करते हैं तो आप बोलें कूलाम प्रति वोल्ट या फिर फैरड। देखिए आवेश की बात करें अगर हम, थोड़ा सा यहाँ हम कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज देना चाहते हैं आपको, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग लेना पसंद करेंगे कि अगर जैसे कोई हम बात करें आवेश की, तो आवेश का बहुत बड़ा मात्रक कूलाम है। ठीक वैसे ही धारिता का बहुत बड़ा मात्रक फैरड है। बोलो बात क्लियर। याद रखना, सामान्यतः, सामान्यतः अगर हम मात्रक की बात करते हैं तो धारिता के जो मात्रक लेते हैं वो लेते हैं माइक्रो फैरड या पीको फैरड। माइक्रो फैरड का मान होता है दस की पावर माइनस छः फैरड और पीको का मान होता है दस की पावर माइनस बारह फैरड। बोलो बात क्लियर। ये वो बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। इतनी बात अगर पता है तो हम लोग चलते हैं आगे, जिसमें हम लोग सीखेंगे कि आखिर इसके मात्रक कैसे कैसे बदलते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो एक बार अगर लेना है तो, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। चलिए इसके मात्रक एक बार और देखते हैं कि मात्रक देखें कैसे कैसे करते हैं। तो देखिए धारिता का मात्रक ऐसा पढ़ाएँगे जो हो सकता है आपने ना पढ़ा हो। जैसे आपने पढ़ा है कि कूलाम प्रति वोल्ट, हाँ या ना? ठीक है, ओके डन। इस चीज को अगर आप चाहें तो कह सकते हैं कि कूलाम प्रति जूल प्रति कूलाम।
इस वोल्ट को हम जूल प्रति कूलाम कह सकते हैं। कूलाम अगर ऊपर जाएगा बच्चों तो हो जाएगा ऊपर कूलाम स्क्वायर बटे में हो जाएगा जूल। एक इसका मात्रक यही बन जाता है। इसे थोड़ा अच्छे से लिखते हैं कूलाम को, तो आप कह सकते हैं एम्पियर इंटू में सेकेंड, इस पूरे का हो गया होल स्क्वायर बटे जूल को चाहे तो हम लिख सकते हैं न्यूटन इंटू मीटर। बोलो बात क्लियर? तो इसका एक नया मात्रक और आपके सामने आ गया है कि एम्पियर इंटू सेकेंड का स्क्वायर न्यूटन इंटू मीटर। ये है मात्रक। अगर इसकी हम विमा की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? विमा की। तो आपको पता ए, तो ए की विमा, एम्पियर की विमा क्या होती है? ए इंटू सेकेंड समय, समय की विमा क्या होती है? टी, इसका कर दिया होल स्क्वायर अपॉन, अगर न्यूटन बल है तो बल की विमा होती है M L T minus two into metre है तो इसकी विमा हो गई एल। बोलो बात क्लियर? इसका क्या होगा? ए स्क्वायर, इसका क्या होगा? टी स्क्वायर अपॉन, इसका होगा एम, एल और एल का गुणा होगा L square T minus two. इसे थोड़ा और सॉल्व करें, एम ऊपर जाएगा तो एम माइनस का वन, एल ऊपर जाएगा एल माइनस का टू, ए पहले से है स्क्वायर टी, ये और ये ऊपर जाकर कितना हो जाएगा टी की पावर फोर। तो ये आ गई इसकी विमा। तो ये आज आपने पढ़ा है। आज आपने टोटल क्या-क्या चीज़ें पढ़ी हैं जरा फिर से रिकॉल कीजिए। सबसे पहले आपने पढ़ा है संधारित्र। तो संधारित्र किसे कहते हैं? आवेश को ग्रहण करने वाली उस युक्ति को कहते हैं। फिर आपने पढ़ा चालक और परावैद्युत। चालक वे पदार्थ जिनमें धारा प्रवाहित हो जाती है, परावैद्युत वे पदार्थ जिनमें धारा प्रवाहित नहीं होती है। उसके बाद आपने क्या पढ़ा है? उसके बाद आपने पढ़ा है अर्धचालक। अर्धचालक क्या है? जिनमें चालक और अचालक के बीच के गुण पाए जाते हैं, अर्धचालक कहलाते हैं। उसके बाद आपने पढ़ी है धारिता। धारिता क्या है? कैपेसिटी है, किसकी? आवेश को ग्रहण करने की क्षमता धारिता कहलाती है। धारिता किस पर निर्भर करती है? किसी चालक को दिए गए आवेश और विभव। लेकिन चूंकि ऐसा संभव नहीं है कि आवेश और विभव पर ही संभव हो, ठीक है। दूसरी चीज, धारिता का आपने सूत्र पढ़ा, धारिता का आपने मात्रक पढ़ा, धारिता की आपने विमा पढ़ी, ये सारी चीजें आपने पढ़ी इस वीडियो में। क्लियर? तो नेक्स्ट वीडियो कल मिलेगा जिसमें आप सीखेंगे कि विलगित गोलीय चालक की धारिता ज्ञात करने का सूत्र क्या है। धन्यवाद, जय हिंद।